राज्यपाल रमेश बैस ने हेमंत सरकार को बड़ा झटका दिया है। जी हां, बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, 1932 खतियान आधारित विधेयक को राज्यपाल ने वापस कर दिया है। हेमंत सरकार के लिए ये बड़े झटके के तौर पर देखा जा रहा है। 1932 आधारित खतियान को लेकर हेमंत सरकार लगातार इसे एक उपलब्धि के तौर पर प्रचारित कर रही थी और ऐसे में सरकार के लिए बड़ा झटका है। विधेयक संविधान और सुप्रीम कोर्ट के आदेशों के अनुरूप हो, ये कहते हुए विधेयक को लौटा दिया गया है। सरकार विधेयक की वैधानिकता की समीक्षा करे, विधेयक संविधान और सुप्रीम कोर्ट के आदेशों के अनुरूप हो। तो इन नोट्स के साथ राज्यपाल रमेश बैस ने 1932 खतियान वाले राज्य सरकार के विधेयक को वापस लौटा दिया है। बड़ा झटका हेमंत सोरेन सरकार के लिए। राज्यपाल ने 1932 खतियान आधारित विधेयक को वापस कर दिया है। सरकार से विधेयक की वैधानिकता की समीक्षा करने की बात कही है और आपको बता दें कि विधेयक को संविधान और सुप्रीम कोर्ट के आदेशों के अनुरूप बनाने को कहा गया है। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, 1932 आधारित खतियान संबंधित विधेयक को लेकर हेमंत सरकार इसे एक बड़ी उपलब्धि के तौर पर प्रचारित कर रही थी। खतियानी जोहार यात्रा पर है मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन और उस यात्रा के दौरान इस खतियान संबंधित विधेयक को लेकर काफी जोर शोर से इस विषय को उठाया जा रहा था, लेकिन अब राज्यपाल रमेश बैस ने जिस तरह से विधेयक वापस लौटाया है, इसे बड़े झटके के तौर पर देखा जा रहा है। राजेश तोमर हमारे सहयोगी और अधिक जानकारी के साथ जुड़ रहे हैं। राजेश, बड़ा झटका, 1932 आधारित खतियान विधेयक को वापस लौटा दिया गया है राज्यपाल की ओर से, ऐसी जानकारी मिल रही है। पूरी अपडेट चाहेंगे आपसे।
देखिए दीपक, सरकार के लिए कह सकते हैं कि जो आज ये एक बड़ा झटका है, क्योंकि सरकार ने स्थानीय नीति को दोबारा परिभाषित करते हुए 22 में एक विधेयक बनाया गया था, जिसमें 1932 को आधार बनाया गया था और कहा गया था कि जो स्थानीय व्यक्ति हैं, खासतौर पर वर्ग 3 और वर्ग 4 की नौकरी में, उनको आरक्षित करने के लिए स्थानीय व्यक्ति का परिभाषा जो है वो तय हो। इसको लेकर विधेयक बनाया गया था और विधेयक को राज्यपाल के पास अनुमोदन के लिए भेजा गया था ताकि राष्ट्रपति से सहमति के बाद इसे लागू किया जा सके। लेकिन राज्यपाल ने पूरे विधेयक को एक बार फिर से वापस कर दिया और कहा है कि जो राज्य सरकार है उसकी समीक्षा करे और उसकी जो वैधानिकता है, जो लीगलिटी है, उसकी वो अध्ययन करे और ये देखे कि वाकई में क्या ये संविधान के अनुरूप है अथवा उच्चतम न्यायालय ने जो आदेश दिए हैं, जो निर्देश दिए हैं इस आलोक में, क्या उसके अनुरूप है।
जी
अगर वो उसके अनुरूप नहीं है तो जाहिर है कि सरकार को फिर से चिंतन करना होगा और फिर से समीक्षा करनी होगी। उन्होंने इसका जो पूरा मामला है, उन्होंने इसका एक रेफरेंस भी दिया है राज्यपाल ने, जिसमें कहा गया था कि संविधान के धारा 16 में जो तमाम देश के नागरिक उनको समान अधिकार प्राप्त है, खासतौर पर नियोजन के क्षेत्र में।
जी।
लेकिन 16(3) के आधार पर सिर्फ संसद को ये शक्तियां प्राप्त हैं कि वो चाहें तो प्रावधान में कोई बदलाव ला सकते हैं या कोई शर्तें जोड़ सकते हैं। लेकिन राज्य सरकार या जो स्थानीय इकाई की जो सरकार होती है या फिर जो विधानसभा होती है, उनके पास ये अधिकार नहीं है कि किसी भी तरह के अधिकार को आप, नियोजन नीति को आप वहां पर परिभाषित करें।
फिर अगर आप उच्चतम न्यायालय की बात करें तो राज्य सरकार जो झारखंड है इसका ही एक केस वहां पर था, उसका भी रेफरेंस दिया गया और कहा गया कि पहले भी राज्य सरकार की तरफ से इस तरह के विधेयक लाया गया था, इस तरह के ऑर्डिनेंस लाए गए थे, जिसको कि उच्चतम न्यायालय ने यह कहते हुए अस्वीकार कर दिया था कि ये इस शेड्यूल 5 स्टेट में ये लागू नहीं किया जा सकता। कुल मिलाकर जो लबोलबाब है दीपक, वो ये है कि राज्य सरकार के जो तमाम प्रयास रहे वो फिलहाल यहाँ पर बिल्कुल असफल हुआ है और राज्य सरकार को एक बार फिर से इसको लेकर पुनर्समीक्षा करना होगा और देखना होगा कि जो प्रावधान है उसको किस तरह से अब फिर से समायोजित किया जाए ताकि एक बार फिर से राज्य सरकार तमाम चीजों को परिवर्तन करते हुए राज्यपाल को दोबारा अनुमोदन के लिए भेजा जा सके। दीपक
राजेश, यानी कि इस बात की पूरी संभावना दिख रही है कि एक बार फिर राजभवन और सरकार के बीच तलवारें खींचेंगी इस मुद्दे को लेकर।
देखिए, फिलहाल जो पूरा जो कानूनी दाव पेच है दीपक, जिस कानूनी दाव पेच को लेकर ही पूरी चीजें की गई थी, 1932 के खतियान और इसके पूरे अधिकार को लेकर और जो खास तौर पर जिस तरह से डोमिसाइल को परिभाषित किया गया था, ये शुरू से इस चीज को लेकर विवाद था और कई बार इसको लेकर सवाल भी खड़े किए गए। राज्य सरकार जानते हुए भी इसको विधेयक को पास कराकर राज्यपाल के पाले में डाला गया था। राज्यपाल ने इसको दोबारा राज्य सरकार के पास भेजा है और कहा है कि पूरे इसकी वैधानिकता की एक बार फिर से आप समीक्षा करें और ये देखें कि क्या ये संविधान या उच्चतम न्यायालय के निर्देश या आदेश के आलोक में है अथवा नहीं है। अब ये राज्य सरकार को एक बार फिर से इसको डिफाइन करना होगा, फिर से पूरा रिव्यू करना होगा दीपक, उसके बाद ही इस तरह के जो डोमिसाइल को लेकर जिस तरह से सरकार लगातार उपलब्धियां गिना रही है, एक बार इस पर विराम लगा है।
जी
अब पूरा मामला राज्य सरकार के पाले में है।
चलिए, तो राजेश नजर बना रखें। फिलहाल इन तमाम जानकारियों के लिए धन्यवाद। तो राज्यपाल ने 1932 आधारित स्थानीय नीति विधेयक को वापस लौटा दिया है और इसे झारखंड हेमंत सोरेन सरकार के लिए बड़े झटके के तौर पर देखा जा रहा है। 1932 आधारित खतियान संबंधित विधेयक को जोर शोर से एक बड़ी उपलब्धि के तौर पर हेमंत सोरेन प्रचारित कर रहे थे, लेकिन अब राज्यपाल द्वारा वापस कर दिए जाने के बाद अब सरकार क्या कदम उठाती है देखना होगा।